तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एग्ज़ाम तक के यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं यहां पर वायरमैन ट्रेड से संबंधित जो है पचहत्तर प्रश्न जो कि railway L P C B T two में पूछे गए क्वेश्चन है। तो आपको बता दें कि ये सभी क्वेश्चन जो है Electrician के क्वेश्चन के समान ही रहते हैं, इसमें जो है कोई भी डिफरेंस नहीं रहता है। इसीलिए जो है UPPCL technician के एग्ज़ाम तथा TG2 के एग्ज़ाम में जो है इन इस ट्रेड से भी संबंधित क्वेश्चन आ सकते हैं, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। तो इसीलिए जो है आपका सिलेबस भी यहाँ पर समान रखा गया है, इसमें जो है कोई भी अंतर नहीं है। आप जो है क्वेश्चन को देखेंगे तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि इसमें जो है कोई भी चेंजेस नहीं है। Electrician, इलेक्ट्रिकल, वायरमैन सभी का जो है सिलेबस लगभग समान है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। तो बात करें इसकी इन सभी पेपरों की पीडीएफ की, तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। Electrician के सभी पेपर एलपी सीबीटी टू तथा जो है UPPCL तथा डीएमआरसी तथा सभी ट्रेडों के पेपर जो है हमारे पास मौजूद हैं। अगर आप उन सभी पेपरों को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक नीचे दिया गया है, वहाँ पर जाकर जो है सभी पेपरों को डाउनलोड कर सकते हैं और सभी पेपर जो है ऑफिशियल पेपर आपको मिलेंगे। कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट ज़रूर करिए। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं इसमें जो है किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर हम आ चुके हैं टेक्निकल वाले पार्ट में, यानी कि वायरमैन वाले पार्ट में। तो आप देख सकते हैं पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था। यहाँ पर पूछा गया था पाँच ओम के दो रेसिस्टेंस प्रत्येक श्रृंखला में जुड़े हुए हैं और एक बारह वोल्ट की बैटरी द्वारा संचालित हैं, तो सर्किट के माध्यम से बहने वाली धारा जो है कितनी होगी। तो ये पहला सवाल जो है न्यूमेरिकल का सवाल है। इसको सॉल्व जब आप करेंगे तो यहाँ पर जो है 1.2 एम्पियर इसका करेक्ट आंसर आएगा। आप जो है इसका इस स्क्रीनशॉट लेकर जो है इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो दूसरा सवाल यहाँ पर है एक छः पोल तीन मेगा फाइव इंडक्शन वाली मोटर जो 550 वी यानी कि वोल्ट और 50 हर्ट्ज मेन पर जो है 950 आरपीएम की गति से चल रही है, तो इसकी स्लिप क्या होगी। तो यहाँ पर इसको भी सॉल्व करना पड़ेगा। तो जिसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर थर्ड फाइव पाँच परसेंट इसका करेक्ट आंसर आएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री है, स्कूलों और कार्यशाला में लाइन प्रदान करने के लिए निम्नलिखित में से साधारणतः कौन सा जो है केबल का प्रयोग किया जाता है? तो स्कूल और कार्यालय में कौन सा जो है केबल यहाँ पर लगाया जाता है? तो यहाँ पर यूटीपी केबल यहाँ पर प्रयोग किया जाता है, जो कि वायरमैन का काम होता है। यूटीपी टायर को यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। अगला सवाल है, प्रकाश की तीव्रता की माप में इस्तेमाल होता है। प्रकाश की तीव्रता की माप में क्या इस्तेमाल होता है? यहाँ पर प्रकाश की तीव्रता को नापने के लिए जो है कैंडला का प्रयोग किया जाता है। तो करेक्ट आंसर जो है कैंडला होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कारक बिजली के तारों की इंसुलेशन की परत की मोटाई जो है निर्धारित करता है? तो यहाँ पर कौन करता है? ऑपरेटिंग वोल्टेज जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा घटक डीसी मशीन में मौजूद है लेकिन एसी मशीन में नहीं है? तो कौन सा नहीं है? कंप्यूटर जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पर पूछे गए हैं जो कि आपके UPPCL TG2 और टेक्नीशियन एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें लाइनमैन की वैकेंसी है तो उसमें जो है वायरमैन से संबंधित ट्रेड से संबंधित जो है क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाएंगे, Electrician के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सभी क्वेश्चन यहाँ पर क्या रहेंगे, मर्ज रहेंगे, सभी जो है ट्रेड से संबंधित क्वेश्चन मर्ज रहेंगे हर पाली में। तो आप जो है वीडियो को ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित में से किस रोधक सामग्री में से सबसे कम परावैद्युत हानि होती है? तो किस में होती है? पॉलीएथिलीन जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो अगला सवाल आप देख सकते हैं यहाँ पर एक इमेज इमेज दिया गया है, तो इसको बताना है यहाँ पर डायोड के माध्यम से कितनी धारा जो है यहाँ पर प्रवाहित होगी। तो कितनी होगी यहाँ पर? 0.5 मेगा एम्पियर जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो अगले सवाल की बात करें तो यहाँ पर पूछा गया है एमीटर और वोल्टमीटर के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा जो है W R T with reference to संदर्भ अनुसार या संदर्भिक तौर पर जो है सत्य नहीं है। तो इसमें से कौन सा सत्य नहीं है? एमीटर में उच्च प्रतिरोध और वोल्टमीटर में अपेक्षाकृत जो है कम प्रतिरोध होता है। तो करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर दो है।
अगला सवाल यहाँ पर सेल का समांतर समूहन कैसे किया जाता है? सेल को समांतर में कैसे जोड़ा जाता है? धारा क्षमता में वृद्धि करके जो है इसको जोड़ा जाता है। अगर सेल को समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो इसकी धारा क्षमता में क्या हो जाएगी? वृद्धि हो जाएगी। अगला सवाल की बात करें तो यहाँ पर पूछा जा रहा है अर्थ इलेक्ट्रोड की स्थिति को कैसे सत्यापित किया जाता है? तो अर्थ इलेक्ट्रोड की स्थिति को प्रतिरोध को मापकर जो है सत्यापित किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। अगला है डीसी मशीन, मशीनों की गति को नापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो डीसी मशीन की अगर गति नापी जाती है तो इसे टैकोमीटर से नापी जाती है। आप कमेंट में ये बताइए कि एसी मशीन की गति जो है ये किससे नापी जाती है, कमेंट जरूर करिए। अगला सवाल है यहाँ पर खराद मशीनों में आमतौर पर किस किस मोटर का जो है उपयोग किया जाता है? जो खराद मशीनें होती हैं जैसे लोहा वगैरह जो है खरादा जाता है, इसमें कौन सी मोटर का उपयोग होता है? तो यहाँ पर डीसी शंट मोटर का जो है प्रयोग किया जाता है। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जो है केवीएल पर आधारित होता है? केवीएल मतलब किरचॉफ के नियम पर जो है कौन सा सिद्धांत आधारित है? तो ऊर्जा संरक्षण का नियम, ऊर्जा न तो उत्पन्न की जाती है और न ही इसे नष्ट किया जा सकता है, ये ऊर्जा संरक्षण का नियम होता है। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा बड़े बिजली घरों के लिए जो है प्रयुक्त अर्थ रेजिस्टेंस की आदर्श मात्रा होती है? तो यहाँ पर बिजली घरों में रेजिस्टेंस होता है जो 0.5 ओमेगा जो है ओम, इसका जो है करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है यहाँ पर यदि छः छः बारह वोल्ट के सेल को अगर समांतर क्रम में जोड़ दिया जाए तो आउटपुट वोल्टेज कितना होगा? तो यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो 12 वोल्ट जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या करेंगे, एक बट्टे बारह प्लस एक बट्टे बारह ऐसे ऐसे कर देंगे तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर जो है 12 वोल्ट आ जाएगा।
अगला सवाल है यहाँ पर ओसी और एससी परीक्षणों के दौरान जो है ट्रांसफार्मर के प्राथमिक कुंडली के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य विद रेफरेंस टू संदर्भ अनुसार कौन सा सही है इसमें से? तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसमें जो है करेक्ट है। ओसी परीक्षण के लिए कम वोल्टेज पक्ष और एससी परीक्षण के लिए जो है यहाँ पर उच्च वोल्टेज का जो है प्रयोग किया जाता है। अगला सवाल है यहाँ पर थ्री फेज सर्किट की शक्ति को मापने के लिए कम से कम कितने वाट मीटर तत्वों की जो है आवश्यकता होती है? तो कितने यहाँ पर तत्वों की आवश्यकता होती है? दो इसका जो है करेक्ट आंसर है। तो जल्दी जल्दी जो है क्वेश्चन को करते हैं सभी। यहाँ पर अगला सवाल है, एल लंबाई का एक तार जिसका प्रतिरोध जो है दस ओम है, उसको ए उसको और उसको और खींचा जाता है ताकि उसकी लंबाई जो है दो दो एल हो जाए, तो नए तार का प्रतिरोध जो होता है क्या होगा? तो इसका प्रतिरोध क्या होगा? न्यूमेरिकल है, इसका करेक्ट आंसर चालीस ओम जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, मेगर में कंट्रोलिंग टोक किसके द्वारा जो है प्रदान किया जाता है? तो मेगर में कंट्रोलिंग टोक जो होता है ये कुंडली द्वारा जो है यहाँ पर प्रदान किया जाता है। लेड एसिड सेल में किस विद्युत अपघट्य का जो है प्रयोग किया जाता है? तो लेड एसिड सेल में यहाँ पर तन सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो है दो इसका करेक्ट आंसर है। रेडियो प्रसारण प्रसारण में प्रयुक्त उच्च आवृत्त ट्रांसफार्मर के लिए निम्न में से किस प्रकार के जो है कोर उपयुक्त होते हैं? तो यहाँ पर एयर कोर का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर है। एक डीसी मशीन का सॉफ्ट टार्क कितना होता है? तो इसका टार्क जो होता है इसके आर्मेचर टार्क से जो होता है कम होता है। अगला सवाल है, हाफ वेव रेक्टिफायर में 220 वोल्ट मार्क है स्रोत और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में चार अनुपात एक अनुपात अनुपात है। डायोड ड्रॉप में नज़र नज़र अंदाज कर दें तो उच्चतम विद्युत प्रभार या लोड जो है वोल्टेज क्या होगा? तो इसका वोल्टेज सत्तर पॉइंट सेवन वोल्ट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर जो है एक इसका करेक्ट आंसर है।
हाई टेंशन केबल का उपयोग आमतौर पर उन पारेषण या ट्रांसमिशन लाइनों में किया जाता है जो कि समर्थन करती है। तो कितने वोल्ट तक? 11 किलो वोल्ट तक समर्थन करती हैं। अगला सवाल है, कम्यूटेटर से करंट को संग्रहित करने और उसकी बाहरी लोड के लिए आपूर्ति करने के लिए निम्न में से किस घटक का जो है यहाँ पर प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर ब्रश का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है सेकंड इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है यहाँ पर 50 मेगा एम्पियर की धारा के प्रवाह वाले एक सिलिकॉन डायोड में विद्युत अपव्यय क्या होगा? तो यहाँ पर 35 मेगा ओमेगा जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, 5 मेगा और 8 मेगा आयताकार जो है हाल में 50 लाइनक्स का वांछित प्रकाश प्राप्त करने के लिए 200 ल्यूमेन के कितने लैंप का जो है और यहाँ पर कितने बल्बों की आवश्यकता होगी? तो देख सकते हैं न्यूमेरिकल काफ़ी ज़्यादा पूछे गए हैं, जिसका करेक्ट आंसर जो है 10 इसका करेक्ट आंसर है। किसी विद्युत क्षेत्र में एक बिंदु ई पर विद्युत क्षेत्र के आवेश की गणना इसका उपयोग करके किया जाता है। तो किसका प्रयोग, किस नियम के प्रयोग का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है? कूलम्ब के नियम का जो है यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, एक ओमिक घटक का वी आई वर्ग क्या होगा? तो क्या होगा यहाँ पर? सीधी रेखा में ये होगा। तो ऑप्शन नंबर जो है फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। किसी ट्रांसफार्मर का उच्चतम निर्गत वोल्टेज वोल्टेज जो है इस पर निर्भर नहीं करेगा। किस पर निर्भर नहीं करेगा? आपूर्ति वोल्टेज की आवृत्ति पर जो है निर्भर नहीं करेगा। अगला सवाल है यहाँ पर अल्टरनेटर या आवर्तित के समांतर संचालन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति आवश्यक नहीं है? तो कौन सी स्थिति यहाँ पर आवश्यक नहीं है? तो ये पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो है एक इसका करेक्ट आंसर है। रनिंग मशीन का टर्मिनल वोल्टेज इनकमिंग मशीन से जो है दुगना होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर जो है सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? एक आदर्श वोल्टेज स्रोत के लिए आंतरिक प्रतिरोध जो है जीरो है और एक आदर्श विद्युत स्रोत के लिए क्या होता है? अनंत होता है। कम हार्स पावर के अनुप्रयोगों में आमतौर पर कौन सा जो है मोटर का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो है अस्थायी चुंबक डीसी मोटर का जो है यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर है पैंतीस, समांतर में दो सेल के समूहन के लिए निम्न में से किसका होना आवश्यक है? तो यहाँ पर उनके ईएमएफ का मान जो होता है ये समान होना चाहिए। तो अगला सवाल काफ़ी इम्पोर्टेंट है, मानव शरीर का औसत प्रतिरोध जो होता है ये कितना होता है? तो मानव शरीर का औसत प्रतिरोध जो होता है सौ ओम होना चाहिए, इससे अधिक जो है प्रतिरोध मानव शरीर का नहीं होता है। अगला सवाल यहाँ पर नीचे दिए गए कथन को आप पढ़ें और प्रश्न का उत्तर दें। कथन है, किसी भी इलेक्ट्रोड पर निक्षेपित या मुक्त किए गए पदार्थ पदार्थ जिसका द्रव्यमान m है, सीधे पारित बिजली या आवेश आवेश को प्रतीक क्या होता है, क्यू होता है, कि मात्रा के समानुपाती होता है। तो ये किसका नियम है? फैराडे का इलेक्ट्रोलिसिस का नियम है। तो ऑप्शन नंबर जो है दो इसका करेक्ट आंसर है। तो आगे जो है अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाई दे, दे रहा होगा। तो यहाँ पर ये चित्र में कौन सा जो है संतुलित अभिव्यक्त नहीं है? तो जिसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर है। आप जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला सवाल है यहाँ पर, एक पूर्ण तरंग रेक्टिफायर सर्किट दिष्टकारी परिपथ के लिए कितने पीएन जंक्शन डायोड की आवश्यकता होती है? तो यहाँ पर दो दो डायोड की आवश्यकता होती है। तो ऑप्शन नंबर जो है एक इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है यहाँ पर ट्रांस ट्रांसफार्मर सुरक्षा प्रणाली में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर बुच बुचोलज रिले का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है।
तो अगला सवाल यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा आईई नियम खतरे की सूचना के लिए है? तो कौन सा नियम आईई नियम है? आईई नियम 35 जो है इसका करेक्ट आंसर है। एक सेल के प्लेट क्षेत्र में वृद्धि जो होती है ये कैसे होती है? आंतरिक प्रतिरोध को कम करते हैं तो यहाँ पर जो है वृद्धि हो जाती है। अगला सवाल है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा कौन पहली पीढ़ी के कंप्यूटरों में शामिल था? तो कौन सा कंप्यूटर पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में था? वैक्यूम ट्यूब और जो है चुंबकीय ड्रम ये पहली पीढ़ी में थे, और ट्रांजिस्टर जो था ये सेकंड पीढ़ी में था। आप कमेंट में ये बताइए तीसरी पीढ़ी में कौन सा शामिल है। तीन लचीली कोर केबलों में न्यूट्रल केबल का रंग क्या होता है? तो न्यूट्रल तार का रंग कैसा होता है? यहाँ पर न्यूट्रल तार का रंग जो होता है, तीन लचीली केबल होती है, भूमिगत जो केबल होती है इसमें जो न्यूट्रल तार होता है इसका रंग जो है नीला होता है। तो ऑप्शन नंबर था फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है यहाँ पर, अर्धचालक के डोपिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले पंच संयोजक या पेंटावैलेंट तत्व निम्नलिखित में से कौन सा होता है? तो यहाँ पर एंटीमनी जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, प्रतिरोध आर वन से प्रवाहित विद्युत धारा के प्रवाह की मात्रा यहाँ पर कितनी होगी? तो यहाँ पर 80 मेगा एम्पियर जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, मिट्टी के विशिष्ट प्रतिरोध के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसमें से कौन सा सही है? अलग-अलग तरह की जो है मिट्टी में यह बदलता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। यदि तीन फेज वाली 100 हर्ट्ज की इंडक्शन मोटर में 4% की स्लिप है तो मोटर प्रेरित ईएमएफ की आवृत्ति क्या होगी? तो यहाँ पर 4 हर्ट्ज जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी डीसी मशीन डीसी जनरेटर सभी लोड या प्रभारों के पर जो है निरंतर निष्पादित वोल्टेज उत्पन्न करता है? तो यहाँ पर लेवल कंपाउंड जनरेटर जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 50, निम्न, निम्न में से जेनर डायोड का उपयोग है। तो जेनर डायोड का कौन सा उपयोग है? विद्युत नियामक वोल्टेज रेगुलेटर जो है इसका करेक्ट आंसर है।
अगला सवाल है यहाँ पर अल्टरनेटर या आवर्तित के समांतर संचालन के बारे में कौन सा जो है विवरण यहाँ पर सही नहीं है? तो यहाँ पर हानि में वृद्धि ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बावन, सामान्य या रेगुलर डायोड की तुलना में जेनर डायोड का क्षेत्र संकीर्ण क्यों होता है? तो यहाँ पर रेगुलर डायोड की तुलना में जेनर डायोड में पी और एन क्षेत्रों के भारी डोपिंग या अपमिश्रण के कारण जो है इसका करेक्ट आंसर है। तो अगला सवाल है, इवोलास ब्रेकडाउन किस कारण से होता है? तो यहाँ पर आयनीकरण के कारण जो है यहाँ पर ब्रेकडाउन होता है। क्वेश्चन नंबर चौवन, निम्नलिखित में से कौन हॉपकिंस टेस्ट के लिए वैकल्पिक परिभाषिक तकनीकी शब्द नहीं है? तो यहाँ पर कौन सा शब्द नहीं है? ब्रेक टेस्ट इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, यदि एक reverse bias zener diode breakdown क्षेत्र में चल रहा है तो जेनर डायोड में वोल्टेज क्या होगा? तो यहाँ पर धारा के सीधे अनुपातिक होगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। तो अगला सवाल है, यदि एक सिलिकॉन डायोड 12 वोल्ट आपूर्ति में और 240 ओम प्रतिरोधक के साथ एक सर्किट में फॉरवर्ड बायस के आमतौर पर काम कर रहा है, बतौर काम कर रहा है, तो पूरे डायोड में जो है वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट आंसर है। किसी केबल की धारा वहन क्षमता कितनी होती है? तो ये डीसी डीसी में अपेक्षाकृत से अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, किसी सेल की वाट प्रति घंटा दक्षता जो है ये एम्पियर घंटा दक्षता से होगी, कम हो गई, कम होगी कि ज़्यादा होगी? तो ये हमेशा कम ही होती है। तो ऑप्शन नंबर जो है सेकंड इसका करेक्ट आंसर है। तो अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा एक ट्राइवेलेंट या त्रिसंयोजी डोपिंग तत्व होता है? तो यहाँ पर बोरोन इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा वायरिंग सिस्टम में सबसे लंबा चलता है? तो यहाँ पर कंड्यूट वायरिंग जो है इसका करेक्ट आंसर है।
अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा घटक यांत्रिक नुकसान से किसी केबल की रक्षा करता है? तो कौन सा रक्षा करता है? आर्मी, आर्मिंग या कवच जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, नीचे दिए गए सर्किट में बहने वाली धारा आई टू का मान यहाँ पर निकालना है। तो इसको सॉल्व करने पर जो है चार एम्पियर इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला सवाल है, वाणिज्यिक और औद्योगिक वायरिंग में आमतौर पर निम्नलिखित में से कौन सा कंड्यूट या नलिका का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर सीम बिल्डर कंड्यूट का जो है प्रयोग किया जाता है। अगला सवाल है, नमी का धरती के प्रतिरोध पर जो है क्या प्रभाव पड़ेगा? तो नमी का जो है धरती पर मृदा प्रतिरोध जो है क्या हो जाएगा, यहाँ पर कम हो जाएगा। केसीएल जो है किसके सिद्धांत पर आधारित होता है? तो केसीएल जो है ये आवेग का संरक्षण के नियम पर जो है ये आधारित होता है। तो ऑप्शन नंबर जो है थर्ड इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से अर्थ इलेक्ट्रोड की एक विशेषता कौन सी होती है? तो अर्थ इलेक्ट्रोड की एक विशेषता होती है अल्प प्रतिरोधकता, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर जो है थर्ड इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल भी यहाँ पर न्यूमेरिकल है, 40 वाट की और 50 वाट और 100 वाट की तीन बल्ब जो है श्रृंखला में जोड़ दिया जाए, यानी कि श्रेणी क्रम में जोड़ दिया जाए और 220 वोल्ट के एसी स्रोत से जुड़े हों तो कौन सा जो है बल्ब सबसे ज़्यादा रोशनी देगा? तो यहाँ पर 40 वाट का बल्ब जो है सबसे ज़्यादा रोशनी देगा। आदर्श मामले में 100 एएच की बैटरी, 100 एमएच की बैटरी है के लिए चार्जिंग करंट क्या होना चाहिए? तो 10 एम्पियर जो है इसका करेक्ट आंसर है। डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर का उपयोग आमतौर पर किस क्षमता वाले मोटर में किया जाता है? तो यहाँ पर 5 हार्स पावर की मोटर में इसका प्रयोग किया जाता है। तो निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में किसी केबल के वोल्टेज का तनाव ये सबसे ज़्यादा होता है? तो संवाहक या कंडक्टर का भीतरी भाग या कोर में जो है सबसे ज़्यादा होता है। व्हीटस्टोन के ब्रिज का उपयोग जो होता है किसको नापने के लिए किया जाता है? तो प्रतिरोध को नापने के लिए जो है इसका प्रयोग किया जाता है। निम्न निम्नलिखित में से कौन सा अर्थिंग सिस्टम भू योजन प्रणाली का घटक नहीं है? तो फ्यूज जो है इसका करेक्ट आंसर है। आई ई नियम सड़सठ का मतलब क्या होता है? तो जमीन के साथ संपर्क इसका करेक्ट आंसर है।
तो निम्नलिखित में से किसमें प्रतिरोध का गुणांक जो होता है तापमान से ऋणात्मक होता है? तो ग्रेफाइट जो है इसका करेक्ट आंसर है। अगला सवाल यहाँ पर न्यूमेरिकल दिया गया है, 220 वोल्ट की डीसी मोटर है को 0.20 वोल्ट 8 वोल्ट से आर्मेचर के रेजिस्टेंस रखती है और जो है 25 एम्पियर की आर्मेचर करंट भी रखती खींचती है। तो इसका बैंक, बैंक ड्यूस, ड्यूसड या पक्ष प्रेरित ईएमएफ का मान निकालना है। तो जिसको करेक्ट आंसर 220 वोल्ट इसका करेक्ट आंसर आएगा। तो फ्रेंड ये था जो है टोटल 75 क्वेश्चन जो कि वायरमैन ट्रेड से जो है पूछा गया था रेलवे एलपी सीबीटी 2 में, जो आपके जो है किसी भी एग्जाम DMRC, LMRC तथा UPPCL TG2 तथा जो है यहाँ पर टेक्नीशियन की जो वैकेंसी निकली है उसमें सभी में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उम्मीद है आपने सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए होंगे और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब कर दीजिए। और फ्रेंड इस, इन सभी पेपरों की अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो इन इसका लिंक जो है नीचे दिया गया है, वहाँ पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। सारे पेपर ओरिजिनल पेपर मिलेंगे आपको, ऑफिशियल पेपर मिलेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। दिक्कत होगी तो कमेंट करिएगा। और फ्रेंड मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.